हेलो दोस्तों, मेरा नाम है धीरेन्द्र। आज की वीडियो में हम वैल्यूएशन ऑफ equity share के ऊपर बात करेंगे। इस वीडियो के आपको नोट्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ठीक है। वहां जाके आपको एक लिंक मिलेगा और डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो के आपको और देखनी है, फंडामेंटल इन्वेस्टमेंट की प्लेलिस्ट में जाना है, वहां पर आपको बहुत सारी और भी वीडियोस मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम बात करते हैं equity share के ऊपर। देखिए, हमारे जो शेयर्स होते हैं ना, वो दो तरीके के होते हैं, equity share and preference share. सबसे पहले तो शेयर्स क्या होता है ये भी पता होना चाहिए आपको, पता है ना आपको। जैसे कंपनी के पास मान लो एक लाख की कंपनी को कैपिटल चाहिए, तो कंपनी क्या करती है, वो एक लाख रुपए सीधा डायरेक्ट इशू नहीं करती, डायरेक्ट एक लाख की कैपिटल नहीं लाती, वो एक लाख की कैपिटल को छोटे छोटे डिवाइड कर देती है टुकड़ों में। जैसे दस हजार टुकड़ों में एक लाख की कैपिटल को डिवाइड कर दिया पार्ट्स में, और एक पार्ट की वैल्यू रख दी दस रुपये। दस हजार टुकड़े, एक टुकड़े की वैल्यू दस रुपये। तो अगर किसी के पास सौ टुकड़े हैं, सौ पार्ट्स है, तो हर पार्ट की वैल्यू के दस रुपये है, तो इसका मतलब कंपनी में वो कितना पैसा लगाएगा, हजार रुपये। दस इंटू सौ हजार। तो ये जो टुकड़े होते हैं ना, जो शेयर जो डिवाइड कर दिए, इसी को बोलते हैं शेयर्स। जो बेसिकली कंपनी ने कैपिटल को डिवाइड कर दिया छोटे छोटे पोर्शन में, पार्ट्स में, that is called share. And हर शेयर की वैल्यू होती है। अब ये शेयर दो तरीके के होते हैं। एक होता है हमारा equity share, जो उसकी सबसे पहले कंपनी जब बनती है ना, वो equity share इशू करती है। एक होता है प्रेफरेंस शेयर। बड़ा ही सिंपल तरीके से बताऊंगा, ज्यादा डीप पे तो जाने के नहीं सकते। देखिए, equity share होते हैं हमारे ऐसे शेयर कि अगर कोई खरीदेगा तो वो कंपनी का क्या बन जाएगा, मालिक बन जाएगा, ओनरशिप मिल जाती है आपको। अगर आपको कंपनी में मालिक बनना है तो आपको कौन सा शेयर खरीदना पड़ेगा, equity share. तो equity share जैसे ही आप खरीदते हो तो कंपनी में आपको मालिकाना हक मिल जाता है। यानी कि कंपनी में अगर मीटिंग होगी, कंपनी में मीटिंग होगी, कोई डिसीजन लिया जाएगा, तो आपको वोटिंग राइट मिल जाएगा, आपको वोट करने का अधिकार होगा। तो आपके पास अगर ज़्यादा शेयर है तो ज़्यादा बात आपकी सुनी जाएगी, तो मीटिंग में आपको वोटिंग राइट मिल जाता है। ये सिर्फ इक्विटी वालों को ही मिलता है, प्रेफरेंस वालों को नहीं मिलता। ठीक है, आपको एस कंपनी के जितने भी एसेट्स हो गए उन पे क्लेम मानने का, मांगने का अधिकार है कि अगर एसेट, एसेट कंपनी के अगर बटेंगे तो आपको भी उसका हिस्सा मिलेगा। सबसे बड़ी बात यह है। ठीक है, आपको डिविडेंड मिलता है, लेकिन हाँ, ये डिविडेंड जो होता है वो फिक्स नहीं होता, फिक्स नहीं होता। जो लास्ट में बचा कुचा प्रॉफिट होता है उसी का मिलता है, उसे बोलते हैं रेजिडुअल प्रॉफिट। बचा कुचा जो प्रॉफिट होता है सबको बांटने के बाद उसका आपको मिलता है। तो ये मेन चीज आपको बताई है मैंने equity share के बारे में कि ये आपका ओनरशिप राइट मिल जाता है, ये मेन चीज है। ठीक है, आपको एसेट पे क्लेम मिल जाता है, आपको वोटिंग राइट मिल जाता है। लेकिन प्रेफरेंस डिविडेंड क्या होता है, प्रेफरेंस शेयर होता है, प्रेफरेंस नाम से आपको समझ में आ रहा है कि इनको सबसे पहले प्रेफरेंस मिलती है इक्विटी वालों से भी, यानी कि इनको वोटिंग राइट कोई नहीं मिल, जैसे अगर मैं प्रेफरेंस की बात करूँ तो इनको वोटिंग राइट नहीं मिलता, इनको एसेट पे क्लेम नहीं मिल पाता, इनको डिविडेंड फिक्स मिलता है, लेकिन नॉट फिक्स नहीं, इनको डिविडेंड फिक्स मिल पाता है, इनको डिविडेंड फिक्स मिलता है। और अगर कोई मान लो कि कंपनी की जैसे आपको शेयर का पैसा वापसी देना है, इसे बोलते हैं रीपेमेंट ऑफ कैपिटल, तो रीपेमेंट ऑफ कैपिटल भी सबसे पहले प्रेफरेंस वाले को दी जाती है, इक्विटी वालों को नहीं। इक्विटी वालों को सबसे बाद में दी जाएगी, प्रेफरेंस वालों को सबसे पहले। तो ये चीज फर्क होती है। तो आज हम जो पढ़ रहे हैं वो equity share की वैल्यूएशन पढ़ेंगे कि एक equity share कितने रुपए का है, ये कैसे निकाला जाए, उसकी वैल्यूएशन कैसे होती है। देखो उसमें हमको कुछ एजम्पशन माननी है, कुछ हमने एजम्पशन माननी है। देखो सबसे पहले एजम्पशन क्या मानी हुई है, there is no redemption date. जैसे आपको पता है कि equity share का कोई रिडेम्पशन डेट नहीं होता। अगर कोई, जैसे कि अगर बात करें डिबेंचर्स की, तो डिबेंचर्स क्या होती है, एक तरह का लोन है, कंपनी ने लोन लिया है तो कंपनी को फिर क्या करना पड़ता है, एक तरह का फिक्स इंटरेस्ट देना पड़ता है। जैसे कि आप लोन लोगे तो आपको देना पड़ेगा, फिक्स ब्याज देनी पड़ती है। लेकिन शेयर के केस में ऐसा नहीं होता, वहाँ तो डिविडेंड देना पड़ता है। और डिविडेंड क्या होता है, प्रॉफिट का हिस्सा होता है, आउट ऑफ प्रॉफिट। कि मान लो कंपनी ने कमाया पाँच लाख रुपए, तो पाँच लाख रुपए का हिस्सा या तो वो देती है शेयर, शेयर होल्डर्स को, उसे डिविडेंड बोलते हैं, या फिर अपने पास रखती है, ठीक है। तो वो जो कंपनी बांटती है ना प्रॉफिट, उसे डिविडेंड बोलते हैं। सबसे पहले जो डिविडेंड मिलता है वो प्रेफरेंस वालों को मिलता है, और उसके बाद जो बचा कुचा होता है, जो मैंने बताया था रेजिडुअल प्रॉफिट, वो इक्विटी वालों को मिलता है। समझ आ रही बात? तो वही वो कह रहा है कि एक तो सबसे पहले और कंपनी और जो equity share को पैसा वापसी दिया जाता है ना, उसकी कोई फिक्स डेट नहीं होती। कोई ऐसा नहीं है कि जब कंपनी बंद होगी ना तभी आपको वापसी दिया जाएगा इक्विटी वालों को पैसा, only in the case of winding up. ये ना समझ लेना कि इक्विटी वालों को पैसा फिक्स डेट वापसी मिल जाएगा, ये डिबेंचर्स को मिलता है। लोन लेते हो तो उसमें फिक्स डेट होती है कि इस डेट पे मुझे रिटर्न करना है पैसा, लेकिन इक्विटी वालों को नहीं होता। जैसे कि एक और चीज है, सबसे पहले एक और, there is no redemption value. ये भी नहीं पता होता कि भैया पैसा वापसी कितना करना है। जित-, हो सकता है कि पैसा वापसी कम मिले, हो सकता है कि ज्यादा मिले, कुछ नहीं पता। डिबेंचर के केस में तो भैया फिक्स होता है कि अगर आपने पाँच लाख का लोन लिया तो ब्याज समेत आपको लौटाना है, तो पता चल जाता है। बट इक्विटी वालों को पता नहीं है, बिकॉज क्या होता है कि शेयर की वैल्यू घटती बढ़ती रहती है। कई बार क्या होता है कि आपने एक लाख के मान लो इन्वेस्ट कर रखा है शेयर, तो जरूरी नहीं कि आपको एक लाख ही लौटाना है, बिकॉज हो सकता है उसके अंदर डिविडेंड कितना, देखो डिविडेंड तो फिक्स है ही नहीं सबसे पहले इक्विटी वालों को, आपको पता है।
तो डिविडेंड समेत लौटाना पड़ेगा। तो एक तो आपको डिविडेंड फिक्स नहीं है, ऊपर से ये कैपिटल भी बदलती रहती है बिकॉज शेयर की वैल्यू बदलती रहती है। तो शेयर की वैल्यू उस समय क्या चल रही होगी उसके हिसाब से हो सकता है। कई बार क्या होता है कि आपने तो एक लाख के शेयर एक दस रुपए के हिसाब से है, या आपको दस हजार शेयर है आपके पास दस रुपए के हिसाब से, बट उस समय शेयर की वैल्यू पंद्रह रुपए की होगी, तो हो सकता है आपको ज्यादा पैसा लौटाए। तो दैट इज वाई वो कह रहा है रिडेम्पशन वैल्यू फिक्स नहीं है। और एक और चीज, वही चीज मैं आपको बता रहा था कि कोई गारंटी नहीं है, कंपनी फिक्स डिविडेंड देती नहीं है, कभी देगी कभी नहीं देगी, कोई फिक्स नहीं है। प्रॉफिट होगा तो देगी, कभी कभार प्रॉफिट नहीं भी हुआ तो नहीं देगी। और कई बार ऐसा भी होता है प्रॉफिट है भी तो भी नहीं देती। जैसे सपोज करो कि पांच लाख का प्रॉफिट कमाया, तो जरूरी नहीं है कि कंपनी के डिविडेंड देना जरूरी ही होता है, ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ। कंपनी के ऊपर बात होती है। कंपनी का अगर कोई प्लान है कि मुझे पांच लाख को अपने बिजनेस के अंदर लगाना है, कि मुझे फ्यूचर में कोई प्रोजेक्ट है उन पे पैसा चाहिए, तो डिविडेंड नहीं बांटेगी ना वो, वो अपने पास रख लेगी पैसा। लेकिन अगर कंपनी को कोई ऐसा प्लान नहीं है फ्यूचर में, तो कंपनी डिविडेंड बांट देती है। तो वही वो कह रहा है। यहाँ तो बात समझ में आ गई, कोई रिडेम्पशन डेट नहीं होती equity share में, रिडेम्पशन वैल्यू लेनी लेनी, ना ही कोई कंपल्शन होता है डिविडेंड देने का। यहाँ तक हमने समझ लिया। अब समझते हैं कि अकाउंटिंग वैल्यूएशन किस किस तरीके से होती है, equity valuation कैसे करते हैं। देखिए दो तरीके से कर सकते हैं, book value and redemption value, liquidation value. तो बुक वैल्यू क्या होती है? बुक वैल्यू का मतलब जो आपकी बैलेंस शीट से वैल्यू निकलती है, बैलेंस शीट से, कंपनी के बैलेंस शीट से वैल्यू निकलती है। और आपको बैलेंस शीट में ना वहां पर एक सेक्शन मिलता है, वहां पर उसका नाम होता है share holder fund. Share holder fund आपको वहां पर सेक्शन मिलता है बैलेंस शीट में कि शेयर का पैसा कितना लिया था कंपनी ने। वहां से आप डिवाइड कर दो नंबर ऑफ equity share से, तो आपको निकल जाएगी बुक वैल्यू कितनी है। तो देखो पहला तरीका क्या है बुक वैल्यू निकालने का, equity share की net worth number of equity share. For example जैसे मैंने आपको पीछे बताया अभी कि कंपनी के पास मान लेते एक लाख रुपए की शेयर कैपिटल है, जो शेयर से पैसा आता है उसे बोलते हैं शेयर कैपिटल। लेकिन ये शेयर कैपिटल कैसे बनी हुई है, दस हजार शेयर कंपनी ने मार्केट में इशू किए थे और एक शेयर की वैल्यू दस रुपए थी। लेकिन सपोज करो कि अब आपके सामने दस हजार शेयर नहीं दे रखा, आपको ये निकालना है, आपको सॉरी आपको दस हजार शेयर नहीं दे रखा, आपको सिर्फ क्या दे रखा, सॉरी दस हजार शेयर नहीं, आपको ये दे रखा है एक शेयर की वैल्यू दे रखी है दस रुपए। आपको ये नहीं दे रखा कि कंपनी ने कितने शेयर इशू करे थे, सॉरी आपको यही दे रखा है, आपको सपोज दे रखा है कि दस हजार शेयर है, लेकिन आपको ये नहीं पता कि एक शेयर की वैल्यू कितने की है।
तो कैसे निकालूंगा मैं? मुझे ये निकालना है कि एक शेयर की वैल्यू कितनी, तो क्या करूंगा सर, एक लाख रुपए के शेयर है और एक लाख रुपए के शेयर कैसे बने, दस हजार शेयर से, यानी कि एक लाख को दस हजार से डिवाइड कर दूंगा तो समझ में आ जाएगा कि दस हजार शेयर जो है उसको कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा कि एक लाख आए, एक शेयर की वैल्यू आ जाएगी तो कितने आ गए, दस रुपये। तो वही तरीका निकाला ना, वही तरीका बन गया कि equity share की नेटवर्थ देखो, यानी कि उसका कितना टोटल कैपिटल है और नंबर ऑफ equity share से डिवाइड कर दो। दूसरा तरीका क्या है, equity share net worth निकालो और आप equity share capital निकालो सबसे पहले, यानी कि अगर आपको equity share net worth निकालनी है, यानी कि अगर आपको यही नहीं पता कि शेयर कैपिटल है कितने की, तो ये कैसे निकलती है वो बता रहा है। ये तो समझ में आ गया ना कि बुक वैल्यू कैसे निकालते हैं, कि equity share की नेटवर्थ निकालो और नंबर ऑफ equity share से डिवाइड कर दो। बट अब सवाल ये उठता है कि equity share की नेटवर्थ कैसे निकालते हैं, तो देखो बड़ा सिंपल है। सबसे पहले आपको क्या देखना पड़ता है, equity share में equity share capital देखनी पड़ती है और उसके अंदर कोई भी प्रॉफिट होता है, जैसे कि आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा कि ड्राइंग्स को क्या करते हैं, माइनस करते हैं, प्रॉफिट को ऐड करते हैं ना, तो वही लिखा हुआ है कि जितने भी प्रॉफिट है ऑल एक्यूमुलेट प्रॉफिट उनको प्लस कर दो, because आपको पता है कि कैपिटल में सारे प्रॉफिट प्लस होते हैं, इनकम सारी प्लस होती है, होती नहीं होती, तो सारे एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट जितने भी प्रॉफिट है, यानी कि कोई, जैसे कि आपने कोई बच, कोई प्रॉफिट बचा लिया, कोई रिजर्व बना लिया, सब कुछ इसके अंदर आ जाएगा। और जितने भी लॉसेस है ऑल एक्यूमुलेटेड लॉसेस, यानी कि जो भी इकट्ठा करके हमने लॉसेस रखे हुए वो सब माइनस कर दो। लॉसेस सारे माइनस होते हैं, प्रॉफिट सारे ऐड होते हैं। तो शेयर कैपिटल में पहले आप ये कर दो तो क्या आ जाएगा, equity share की नेटवर्थ आ जाएगी। समझ आ गई बात? तो बुक वैल्यू सबसे बढ़िया चीज होती है। लेकिन book value is based on unrealistic assumption that all asset would be realised on value shown in balance sheet. Book value की सबसे बड़ी कमी ये है कि हम ये मान के चलते हैं कि जितने भी कंपनी के एसेट पड़े हुए हैं वो उतने के ही बिकेंगे, मतलब हम इसमें मार्केट वैल्यू नहीं देखते। बैलेंस शीट में जो वैल्यू है वो एक्चुअल में पता नहीं है, क्योंकि आपको पता है ना कि कैपिटल कैसे निकलती है। कैपिटल निकालने का तरीका होता है एसेट में से लायबिलिटी को माइनस करना, यही तरीका होता है ना। तो अगर मैं यहाँ पर इक्विटी कैपिटल बोल दूं, equity share capital, वो भी ऐसे ही निकलती है। बेसिकली ये जो कैपिटल है, ये जो आपने अभी निकाली, ये जो equity share की कैपिटल निकलेगी ना, वो ऐसे निकलती है कि आप एसेट्स में से लायबिलिटी को माइनस कर दो। बट ये वो कह रहा है कि हम जो एसेट ले गए, एसेट की वैल्यू ले गए, वो बुक वैल्यू पे ले गए, हम ये नहीं देखेंगे उसकी मार्केट में वैल्यू क्या चल रही है, हम ये मान के चलते हैं कि बुक वैल्यू पे ही एसेट बिकता है, कि जितने का एसेट खरीदेगा उतने का बिकेगा, बट ऐसा होता नहीं है। तो वही वो कह रहा है, तो ये एक्चुअल में सही फिगर शो नहीं करता शेयर कैपिटल की। तो ये सबसे बड़ी कमी होती है, हिस्टोरिकल नेचर है, ये हिस्टोरिकल नेचर है, इसमें प्रॉफिटेबिलिटी को इग्नोर कर दिया जाता है, हम पुरानी वैल्यू को लेते हैं। लेकिन दूसरा होता है लिक्विडेशन वैल्यू। लिक्विडेशन वैल्यू अगला होता है, ये होता है जो इसने बुक वैल्यू की कमी को दूर कर देता है। हम वो एसेट लेते हैं, अमाउंट वो लेते हैं जो जिस एसेट की वैल्यू कितनी है, कितने का रियलाइज होगा, मतलब कितने का बिकेगा, उस वैल्यू को देखते हुए हम क्या करते हैं, equity share की कैपिटल निकालते हैं। जैसे मैंने को बताया ना कि एसेट में से लायबिलिटी को माइनस करते हैं तो क्या आता है, equity share capital आती है, हाँ या ना। तो वो निकालने का तरीका वो वो कह रहा है कि एसेट की वैल्यू लेंगे, लेकिन कौन सी वैल्यू, कि कितने का बिकेगा, लिक्विडेशन वैल्यू लेंगे, यानी कि कितने का बिकेगा वो लेंगे। लिक्विडेशन का मतलब क्या है, लिक्विडेशन का मतलब जब कंपनी बंद होगी, तो जब बंद होगी तो वो कितने का बिकेगा एसेट, उस समय उसकी वैल्यू लेंगे। हम अंदाजा लगा लेंगे कि भाई मान लो जब कंपनी बंद होगी तो एसेट एक लाख का भले ही मेरे पास है, बट वो बिकेगा सिर्फ बीस हजार रुपये का ही, तो वो वैल्यू के हिसाब से लेंगे। लायबिलिटी को कितने का पे करूंगा, तो एसेट में से लायबिलिटी माइनस करके तो क्या आता है, equity share capital आती है, और डिवाइड कर दो नंबर ऑफ equity share से, तो क्या आ गया, तो क्या आ गया, वही आ गया कि बुक वैल्यू की नहीं आएगी इस बार, क्या आएगी, लिक्विडेशन वैल्यू। समझ आ गई बात, एक शेयर की वैल्यू आ जाएगी। तो यही करना है आपने। तो ये कॉन्सेप्ट लिक्विडेशन का ज्यादा बढ़िया है क्योंकि इसमें आप रियलाइजेबल वैल्यू लेते हो एसेट की, लायबिलिटी के तो वैल्यू वही रहती है ना। लायबिलिटी अगर एक लाख की है तो लिक्विडेशन के टाइम पे भी एक लाख ही पे करनी होगी, लेकिन मेन चीज होती है एसेट की वैल्यू को, एसेट की वैल्यू रियलाइजेबल लेनी पड़ती है क्योंकि एसेट की वैल्यू बदलती रहती है। जो प्रैक्टिकल नेचर है इसमें हम बेहतर तरीका है, ठीक है। हालांकि ये मेथड जो है, ये रियलाइजेबल वैल्यू जो है, ये टाइम कंज्यूमिंग एक्टिविटी है कि ये निकालना कि उस समय एसेट कितने का बिकेगा, कई बार ये टाइम कंज्यूमिंग चीज होती है, ठीक है। ये भी मेथड प्रॉफिटेबिलिटी को इग्नोर कर देता है। हम ये नहीं देखते कि कंपनी का प्रॉफिट कितना होगा उस समय, हम उसके हिसाब से नहीं निकाल रहे, हम इसमें एसेट की वैल्यू के हिसाब से निकाल रहे हैं, क्योंकि हो सकता है कि प्रॉफिट कंपनी का ज्यादा बढ़ जाए तो एसेट की वैल्यू चाहे जितनी मर्जी हो, शेयर की वैल्यू बढ़ जाती है। शेयर की वैल्यू निकाल रहे हैं ना हम यहाँ पर, एक शेयर की वैल्यू कितने की है, बट प्रॉफिटेबिलिटी को दोनों मेथड में इग्नोर कर दिया हमने कि प्रॉफिटेबिलिटी के हिसाब से, क्योंकि प्रॉफिटेबिलिटी के हिसाब से कई बार क्या होता है कि शेयर की वैल्यू बढ़ जाती है, चाहे भले ही एसेट माइनस लायबिलिटी माइनस करके नंबर ऑफ इक्विटी से डिवाइड करके वैल्यू जो मर्जी आए। तो ये दो मेथड होते हैं बेसिकली, ज्यादातर हम इसी को फॉलो करते हैं, बुक वैल्यू लिक्विडेशन वैल्यू।
और जो आज हम समझेंगे वो समझेंगे equity share based on dividend. जब हमारे क्वेश्चन में डिविडेंड दे रखा होता है तो डिविडेंड के बेस पे हम equity share की वैल्यू कैसे निकालते हैं उसको समझेंगे। उसके बाद होता है नॉन डिविडेंड के हिसाब से। इस मेथड में अजम्पशन क्या लेके चल रहे हैं डिविडेंड के बेस पे, कि डिविडेंड को हम एनुअली पे करते हैं, पहली assumption. The first dividend is paid after an year of the date of purchase of the year. कह रहा है कि पहला डिविडेंड तब पे किया जाएगा जब आपने डिविडेंड, अ, शेयर खरीदा उसके एक साल के बाद। अगर आज आपने एक मार्च को शेयर खरीदा तो आपको एक साल रुकना पड़ेगा तब डिविडेंड मिलेगा, ये अजम्पशन। और equity share को आप बेचोगे तभी, could be sold only at the end of year and to at ex dividend price. मतलब कह रहा है कि equity share को आप अपने पास रखोगे, ये मान के चल रहे हैं हम, एक साल तक, जब तक कि आपको डिविडेंड नहीं मिलता। एक्स डिविडेंड का मतलब होता है कि डिविडेंड मिलने के बाद जो उसका प्राइस होगा वो उस पे बेचोगे आप। तो डिविडेंड मतलब आपको एक साल के बाद मिल जाएगा तब आप बेचोगे, ये अजम्पशन है। तीनों से समझ में आ गई। अब देखो निकालते इसमें कई सारे टाइप होते हैं डिविडेंड निकालने के, काफी टाइप है। सबसे पहला टाइप क्या है, zero growth model, इसको बोलते हैं constant dividend model, ठीक है। फिर होता है constant growth model, varying growth model और नो डिविडेंड मॉडल। ये चार तरीके होते हैं डिविडेंड के बेस पे निकालना के। जो पहला तरीका है वो ही हम कवर करेंगे खाली। देखो पहला तरीका क्या है, नाम से आपको समझ में आ रहा है, zero growth model, मतलब कंपनी के पास कोई ग्रोथ नहीं होने वाले फ्यूचर में, कंपनी के पास कोई ऐसा प्लान नहीं है कि फ्यूचर में कुछ ग्रोथ करना है। तो ये मॉडल एज्यूम कर लेता है कि डिविडेंड को हम पे करेंगे कंपनी सिर्फ एक बार और कांस्टेंट थ्रू आउट। तो dividend paid by the company once remains constant, dividend जो कंपनी पे करती है वो कांस्टेंट पे करेगी, यही इसका नाम पड़ गया constant dividend model. मतलब कि कंपनी कंपनी डिविडेंड पे गए, डिविडेंड को ग्रोथ नहीं करेगी, there is no growth in dividend. Company जो है इन्वेस्टर को एक जैसा परपेचुअली पे करती रहेगी। तो dividend stream becomes a perpetuity, मतलब एक कंटिन्यूटी, परपेचुअटी में कंटिन्यूटी बनी रहती है डिविडेंड स्ट्रीम की। तो valuation of equity share इस मेथड के हिसाब से कैसे निकालेंगे, फॉर्मूला बनेगा P zero divide by D upon K E. P zero का मतलब होता है करंट प्राइस का चल रहा है equity share का, डी का मतलब डिविडेंड और के ई का मतलब कॉस्ट ऑफ इक्विटी या रिक्वायर्ड रिटर्न जो equity share चाहता है। अब इसको थोड़ा सा मैं एग्जांपल के थ्रू समझते हैं तभी समझ में आएगा। देखो अगर मान लेते हैं कि फर्म डिविडेंड देती है दस percent on the equity share of face value of सौ रुपए। फेस वैल्यू का पहले मतलब क्या होता है, मतलब एक शेयर कितने का है एक्चुअल में, सौ रुपए का शेयर है ना। अब होता क्या है कि कभी कभार क्या होता है कि इस वैल्यू पे हम बेचते नहीं है, जितने का शेयर है उसे बोलते हैं फेस वैल्यू, लेकिन जितने का बिकता है उसे बोलते हैं इशू प्राइस। जैसे कभी कभार सौ रुपए का शेयर बिकता है एक सौ बीस में, प्रीमियम जोड़ के बिकता है, तो वो इशू प्राइस होता है। लेकिन शेयर असल में कितने का था उसे बोलते हैं फेस वैल्यू। यानी कि इस वैल्यू पे ना तो कोई प्रीमियम होता है ना ही कोई डिस्काउंट होता है, एक्चुअल में वैल्यू होती है। ठीक है, तो कंपनी के जो शेयर की फेस वैल्यू है वो कितने की है, सौ रुपए की, यानी कि शेयर सौ रुपए का है, एक शेयर की वैल्यू सौ रुपए की है। कह रहे हैं कि find out the present value of the share if the dividend remains same and the required rate of return is आठ परसेंट। क्या मतलब है, क्या मतलब है इसका? देखो कंपनी डिविडेंड देते हैं दस परसेंट equity share, मुझे बताओ डिविडेंड कितना दे रही है कंपनी, दस परसेंट। तो अगर एक शेयर की वैल्यू सौ रुपए की है तो सौ रुपए का दस परसेंट देती है डिविडेंड, यही है ना इसका मतलब। कंपनी पे डिविडेंड दस परसेंट ऑन सौ रुपए, तो सौ रुपए का दस परसेंट मतलब दस रुपए, यानी कि एक शेयर पे कंपनी दस रुपए का डिविडेंड देती है, यही है ना इसका मतलब। एक शेयर पे वैल्यू सौ रुपए है और सौ रुपए पे दस परसेंट देती है, मतलब दस रुपए एक शेयर पे आपको मिलते हैं डिविडेंड के रूप में। समझ आ गई यहाँ तक बात? वो कह रहे हैं कि प्रेजेंट वैल्यू, आज शेयर की वैल्यू कितने की है आज की, वो निकालो। अगर डिविडेंड सेम रहेगा, मतलब डिविडेंड हर साल दस रुपए देगी कंपनी, अगर डिविडेंड हर साल दस रुपए देगी और ये निकालो, लेकिन इसका क्या मतलब है, required rate of return of आठ percent, what do you mean by this? देखो बड़ा ध्यान से समझना, इसका मतलब यह है कि अगर आप रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न का मतलब क्या है कि जो इन्वेस्टर पैसा लगाएगा वो क्या चाहता है, वो चाहता है कि मुझे आठ परसेंट का रेट ऑफ रिटर्न मिले, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न। क्या चाहता है वो कि आठ परसेंट का मिले, मतलब मैं जो पैसा लगा रहा हूं उसका आठ परसेंट मुझे वापसी मिले हर साल, वो ये चाहता है। मतलब मैंने अगर सौ रुपये लगाए तो सौ रुपये का आठ परसेंट, आठ रुपये तो मुझे वापसी मिले ही मिले, ये वो चाहता है। तो वो चाहता क्या है इन्वेस्टर, आठ परसेंट, उसके हिसाब से कह रहा है कि शेयर की वैल्यू क्या होगी निकालो। इसी को बोलते हैं रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न को बोलते हैं के ई, कॉस्ट ऑफ इक्विटी। यानी कि आप जब कॉस्ट ऑफ इक्विटी का मतलब कि जब इन्वेस्टर खरीदेगा शेयर तो उसे आठ परसेंट का कॉस्ट है उसकी, मतलब आठ परसेंट उसको कम से कम चाहिए रेट, रेट ऑफ रिटर्न, उसे बोलते हैं कॉस्ट ऑफ इक्विटी। क्या बोलते हैं? कॉस्ट ऑफ इक्विटी किस लिए बोल रहे हैं? कंपनी के हिसाब से कॉस्ट है, मतलब इन्वेस्टर का तो ये फायदा है आठ परसेंट, बट अगर ये इन्वेस्टर को आठ परसेंट कौन देगा? कंपनी देगी। तो कंपनी के लिए क्या बन गया? कॉस्ट। तो किसकी कॉस्ट है? इक्विटी की है, equity share की है ना, इसलिए बोलते हैं कॉस्ट ऑफ इक्विटी। पर इसको लिखने का तरीका क्या है? के बोलते हैं, कॉस्ट को बोलते हैं के, ई का मतलब इक्विटी। एक एक चीज क्लियर करके समझा रहा हूं मैं आपको, क्योंकि ताकि मैं चाहता हूं कि आपको कोई डाउट ना रहे, वरना कोई आपको इस तरह से बताएगा नहीं। ताकि मैं आपको बता रहा हूं कि एक एक चीज बेटर देखिए समझ में आए, तो इसलिए वीडियो को ढंग से देखे करो। कोई समझ में आ गई कॉस्ट ऑफ इक्विटी? ठीक है। अब मुझे सर निकालना है कि शेयर की वैल्यू कितनी निकलेगी। सर डिविडेंड दस रुपए का देना है, ठीक है, अच्छा आठ परसेंट मुझे चाहिए। सर मुझे एक चीज बताओ, कंपनी जो डिविडेंड दे रही है वो दस रुपए पर शेयर देती है, ठीक है, कंपनी डिविडेंड देती है दस रुपए पर शेयर पे, दस रुपए पर शेयर देती है एक डिविडेंड पे, और आपको पता है ना कि ये दस रुपए पर शेयर कितना होना चाहिए, वो कह रहा है आठ परसेंट होना चाहिए। कितना होना चाहिए? आठ परसेंट। मतलब वो ये चाह रहा है कि दस परसेंट, दस रुपए जो पर शेयर है, वैसे तो ये सौ रुपए पे, सौ रुपए का दस परसेंट है, बट ये तो द-, हमने सौ रुपए नहीं है, ये ना था मतलब ना शेयर की वैल्यू सौ रुपए है, सौ रुपए यूज, सौ रुपए तो फेस वैल्यू थी, उसको यूज करके हमने निकाली डिविडेंड कितना मिलेगा, तो दस रुपए डिविडेंड मिलेगा हर साल उसे। लेकिन वो चाह रहा है कि दस रुपए डिविडेंड मेरे जो शेयर मैं खरीदूंगा उसका आठ परसेंट हो, यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि अगर मान लेते हैं कि शेयर की वैल्यू है, शेयर की वैल्यू कितनी होती है अपने आप में, मान लेता हूं एक्स है, तो एक्स का कितना नहीं, एक्स का बेसिकली आठ परसेंट जब मैं निकालूंगा तो कितना आना चाहिए, दस रुपए आना चाहिए। वो ये कह रहा है हाँ या ना, हाँ या ना, मुझे बताओ फटाफट से, हाँ या ना। बिल्कुल हाँ, कि शेयर की वैल्यू है जितनी भी होगी उसका आठ परसेंट निकाल के दस रुपए आना चाहिए। अब ये ना कहता ना कि शेयर की वैल्यू सौ रुपए है, भाई वो सौ रुपए पहले थी, सौ रुपए का दस परसेंट दस रुपए आता है, बट वो कह रहा है कि यही दस रुपए मुझे मिलना चाहिए, लेकिन मेरी जो शेयर की वैल्यू है उसका वो आठ परसेंट होना चाहिए, वो ये कह रहा है। तो मुझे नहीं पता वो शेयर की वैल्यू है कितने की, क्योंकि अगर ये शेयर, अगर ये कह रहा, अगर ये कहता दस परसेंट चाहिए तो, तो मुझे कुछ नहीं करना पड़ता, सौ रुपए ही होता इसकी वैल्यू। बट अगर वो कह रहा है कि दस परसेंट नहीं चाहिए, आठ परसेंट चाहिए, तो ज-, आठ परसेंट किसका निकालता हूँ, शेयर की वैल्यू का। अब उसके लिए शेयर की वैल्यू कितनी होनी चाहिए वो मुझे नहीं पता कि ये दस रुपए मुझे लाना है लेकिन वो आठ परसेंट होना चाहिए। अब एक्स मान लिया मैंने उसे, तो अगर मुझे एक्स की वैल्यू निकालने तो क्या करना पड़ेगा, दस रुपए से डिवाइड, दस रुपए को आठ परसेंट डिवाइड करना पड़ेगा, हाँ या ना? तो दस रुपए का आठ में डिवाइड करूँगा तो कितना हो जाएगा, ये एट बाई हंड्रेड नीचे आ जाएगा और ये सौ ऊपर चला गया, सौ बाई आठ हो गया, ठीक है। ये कितना आ गया, फोर से काट दो, फोर टू जा, फोर टू जा और ये टू फाइव जा, तो वन ट्वेंटी फाइव आ गया। क्लियर, वन ट्वेंटी फाइव आ गया। इसका मतलब शेयर की वैल्यू आज की कितनी है, प्रेजेंट वैल्यू कितनी है उसकी, पी जीरो जिसे बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, पी जीरो। जी हाँ, एक सौ पच्चीस रुपए, यानी कि शेयर की वैल्यू एक सौ पच्चीस रुपए की है, क्योंकि जब एक सौ पच्चीस रुपए का शेयर खरीदेगा वो तो उसका आठ परसेंट उसे दस रुपए हर साल मिलेगा ही मिलेगा। तो इसीलिए फॉर्मूला बन गया, देखिए डी अपॉन के ई। समझ आया कैसे निकाला डी अपॉन के ई? ये ऐसे एक्स मान लेना मैंने उसे, तो मुझे के ई से डिवाइड करना पड़ेगा जितना वो चाहता है, इस हिसाब से देखो फॉर्मूला बना। हर चीज के पीछे लॉजिक होता है। मैंने आपको डेरिवेशन में सिखा दी कि भाई देखो के ई से डिवाइड क्यों कर रहे हैं, बिकॉज देखो ये निकाल रहे थे कि भाई मैं सौ रुपए का दस परसेंट निकाला, दस रुपए आता है, बट मुझे नहीं पता वैल्यू कितने की है, तो ये मुझे निकालना है। तो एक्स मान लिया, इसका दस परसेंट नहीं निकालना, इसका आठ परसेंट निकाल के दस रुपए आना चाहिए अब, तो इसका मतलब शेयर की वैल्यू ज्यादा आनी चाहिए ना। तो एक्स होगी तो एक्स को निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, आठ परसेंट डिवाइड करना पड़ेगा, तभी तो आएगी। तो ऐसा फॉर्मूला बन जाता है। समझ आई बात? मुझे उम्मीद करता पूरा समझ में आया होगा। वीडियो को फैला दीजिए।